नमस्कार दोस्तो अक्सर देखा जाता है कि सुभा उठने के बाद आपके बहुत सारे कारे होते हैं जो इदर उदर फैले रहते हैं आप सोने से पूर हो पहले यही सोचते हैं कि सुभा उठकर क्या क्या करना है और कैसे करना हैं लेकिन आपके काम की हड़वड़ी में आप बहुत सारी चीज़े ऐसी होती हैं जो आप कर नहीं पाते हैं तो आपको आज मैं बताऊंगी कि सूरे नमस्कार करने के बाद ही आपके लिए सारे काम जल्दी ही हो जाते हैं अक्सर देखा जाता है कि सभी लोग सुभा उठते हैं, सुभा उठने के बाद अपने काम में लग जाते हैं लेकिन आप ये चीजे भूल जाते हैं कि प्राकर्तिक ने जो दिया है पहले उसे ही आपको प्रणाम करना चाहिए. सुबा उठें, सुबा उठने के बाद स्नान करें और स्नान करने के बाद सूरज को जल देना पिल्कुल ना भूले. या फिर प्रणाम भी कर सकते हैं. आपके घर का माहो थोड़ा बिगड़ा हुआ रहता है, आप युद से जदी ही सही करना चाहते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने जीवन में इस चीज को शामी कर लीजिए. सुबह उठने के बाद आप सूरे नमश्का करने का एक नियम बनाए हैं, जिससे कि आपके जो भी कारे होंगे पह पूरे हो जाएंगे. अक्सर देखा जाता है कि केरियर बनाने के लिए आप मेहनत तो करती हैं लेकिन मेहनत नजर नहीं आती हैं और आप चाहते हैं कि जैसे सूरज अपनी दिशा को बदलता रहता है और वैसे ही अपनी हाइट को भी बदलता रहता हैं, तो उसी तरह से आपके भी केरियर में पर उसके बाद आपको सारे काम आसानी से होंगे और आपके सारे कामों में आपको प्रॉफिट भी नजर आएगा. यदि आप स्टुडेंट हैं, स्टुडेंट होने के बाद आप चाहते हैं कि अपने जीवन में सभी चीजे जरूरत के साथ ही पूरी हो जाए तो उसके लिए भी जरूरी है कि आप अपने कारे को ठीक से करें. क्योंकि अकसर देखा जाता है कि स्टुडेंट पढ़ते तो हैं लेकिन उनका ध्यान नहीं लगता है. तो वहें पहले सुबह उठकर ध्यान मगन करें यानकि मेडिटेशन करें और सुबह सुरज के सामने ही बैठकर मेडिटेशन करते हैं तो उनका ध्यान केंदृत होता है उनका ध्यान केंद्रित होने की वज़ा से पढ़ाई में मन लगता है यदि स्टुडेंट अपनी इन चीजों को और आदतों को सुधारते हैं तो वह अपनी जीवन को और केरियर को नया रोप दे सकते हैं तो ये हैं सूरे प्रणाम करने के प्रफिट यदि आप सूरे प्रणाम करते हैं तो मैं आपके लिए सबसे ज़्यादा लगी रहेगा और आपकी जीवन को और भी ज़्यादा अच्छा बना सकता है मेरी इस वीडियो को लाइक शेर और सब्स्क्राइब करना ना भूले